Hello friend, Gungun official blog में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर के छोले। मटर का छोला बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पर इसको बनाने के लिए हमें चाहिए सूखे सफ़ेद मटर। हमने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम के करीब सूखे सफ़ेद मटर लिए हुए हैं, जिसको कि हम दो बार धो लेंगे और रात भर पानी में भिगो देंगे, जिससे मटर हमारा फूल जाए और फिर हम इसे सुबह में उबालेंगे। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। मटर के छोले बनाने के लिए हमें चाहिए एक प्रेशर कुकर। ढाई सौ ग्राम के करीब मटर था तो हम ढाई गिलास पानी ऐड करेंगे और आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर पाँच छः सीटी आने तक कुक कर लेंगे। मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए हम लेंगे एक कढ़ाई। उसमें डालेंगे एक टेबल स्पून के करीब ऑयल। यहाँ पर हमने सरसों का तेल लिया हुआ है। तेल हीट होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चुटकी जीरा, एक इलायची, दो तीन दालचीनी का टुकड़ा। अब हम इसमें डालेंगे पाँच छः लहसुन की कलियाँ, एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ प्याज, दो हरी मिर्ची। इन्हें चलाते हुए हम इसे भून लेंगे। प्याज को ब्राउन होने तक भूनेंगे। प्याज ब्राउन हो गया है, अब हम इसमें ऐड करेंगे दो कच्चा कटा हुआ आलू। आलू को चलाते हुए पका लेंगे। आलू आधा पक गया है तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे।
और अब हम इसे पाँच मिनट पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर। तो जब तक सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार होती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन पर प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला और ऐड करेंगे। आप इसको रोटी, पराठे, नान सभी के साथ में खा सकते हैं। आप इसे पानी पूरी के साथ भी खा सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी को थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे, थोड़ा पतला ही स्टार्टिंग में रखेंगे क्योंकि मटर ठंडे होने के बाद सब्ज़ी गाढ़ी हो जाती है। सब्ज़ी हमारी पककर तैयार हो चुकी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसमें अब हम ऐड करेंगे हरी धनिया। सब्ज़ी हमारी खाने के लिए रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ खा सकते हैं। तो प्लीज़ ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्ज़ी कैसी बनी है कमेंट में ज़रूर बताएँ। Thank you.